दोस्तों आज हम जो है कॉल सेटिंग के बारे में यहाँ पे डीपली बात करेंगे, ठीक है। तो अगर आपके पास सैमसंग का डिवाइस है तो इस वीडियो को ज़रूर देखना, और जो लास्ट वाली ट्रिक है वो हर एक एंड्रॉयड डिवाइस में वर्क करेगी, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, स्किप मत करना, ठीक है। तो ये ट्रिक जो है कैसे आपने अप्लाई करनी है अपने फ़ोन पे, पूरा आपको मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताऊंगा, तो प्लीज़ वीडियो देखते रहिए। और दोस्तों अगर आप चैनल में मेरे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह की वीडियो जो है अपलोड होती रहती हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे कि मैंने ये वाला जो google bar है मैंने सेट किया है, कस्टमाइज़ किया है, तो आप भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यहाँ पे यूज़ नहीं करनी होगी। अगर आपको नहीं पता तो मैं इसका वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे देता हूँ, आप उस वीडियो को देख के अपने फ़ोन में इसे सेट कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं, वो भी विदाउट एनी एप्लीकेशन। तो चलिए अब हम जो है सेटिंग के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। तो सबसे पहले हमारी सेटिंग, उसके लिए जाना होगा आपको कॉल डायलिंग पैड पे, ठीक है। फिर उसके बाद आपने यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन आता है, यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। मैं आपको पूरा डीपली बताऊंगा, ध्यान से देखना, ठीक है। तो मैंने इसके ऊपर पहले भी एक वीडियो बनाया था लेकिन उनको समझ में नहीं आया था, तो इसलिए मैंने ये दोबारा वीडियो यहाँ पे बनाया है, ठीक है। तो आपने यहाँ पे सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे चले गए तो सेटिंग के जाने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है, ठीक है। तो कई बार क्या होता है कि हमसे हम जो नंबर होते हैं वो ब्लॉक लिस्ट में मतलब पड़ जाते हैं, तो आपको पता नहीं चलता कि हमारा हमने जो नंबर ब्लॉक लिस्ट में डाला है तो उसको कैसे निकालें। तो आपने ब्लॉक नंबर्स यहाँ पे ऑप्शन आता है, आपने यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको जो अपने नंबर ब्लॉक किए हैं यहाँ पे शो हो जाएंगे और आप यहाँ से उसे रिमूव भी कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से आप नंबर डाल के उस जिस नंबर को ब्लॉक करना चाहते हैं यहाँ से ब्लॉक भी कर सकते हैं। ऐड नंबर कॉन्टैक्ट्स में से भी उठा सकते हैं आप, और ब्लॉक नंबर अननोन कॉलर, अगर आप चाहते हैं कि आप किसी भी अननोन कॉल को नहीं उठाना चाहते हैं, मतलब किसी भी अननोन कॉल को आप ब्लॉक में ब्लॉक लिस्ट में डालना चाहते हैं, तो आपने सिंपली इसे ऑन कर देना है। यहाँ से ऑन कर दिया तो आपको किसी भी अननोन नंबर से कॉल आएगी वो ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ से, है ना कमाल का ट्रिक। उसके बाद हम नेक्स्ट ट्रिक के बारे में हम बात करते हैं, वो caller ID and spam protection. तो दोस्तों ये बहुत ही अमेजिंग फीचर है, मतलब कि आप इसे जब ऑन करते हैं तो आपको कोई भी स्पैम कॉल्स वगैरह आती हैं तो आपको पता चल जाएगा कि ये कॉल जो है स्पैम है, ठीक है। मतलब कि कोई आपके डिवाइस को हैक करना चाहता है, आपकी पेटीएम को, मतलब पेटीएम की भी जो हैक करना चाहता है आपके पेटीएम के लिए भी जो है बहुत सारी फेक कॉल्स आती हैं, तो आप इसको सिंपली यहाँ से ऑन कर दें, ठीक है। तो यहाँ से आप शेयर नेम एंड नंबर भी कर सकते हैं, मतलब कि आप अपना नंबर और नाम भी शेयर कर सकते हैं इस ऑप्शन को ऑन करके।
समझ गए ना? उसके बाद आपने बैक आना है यहाँ पे। उसके बाद आपका रिकॉर्ड रिकॉर्डिंग कॉल्स, तो ये तो सभी को पता है, अगर आपको नहीं पता तो रिकॉर्डिंग कॉल्स का ऑप्शन यहाँ से आप ऑटो रिकॉर्डिंग ऑन कर देंगे तो आपने ये नोटिफिकेशन का भी ऑन रहता है, आपने इसे ऑफ कर देना है, क्योंकि जैसे कॉल रिकॉर्ड होगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो पता चल जाएगा बंदे को कि हाँ इसमें कॉल रिकॉर्ड हो रही है, ठीक है। तो आप इसे सिंपली से रिकॉर्ड कर सकते हैं और स्टोरेज को भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं, इंटरनल एसडी कार्ड जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे। तो उसके बाद हम बैक आएंगे। नेक्स्ट सेटिंग आती है हमारी call alerts and ring tones. ये बहुत ही अमेजिंग फीचर है यहाँ पे। वाइब्रेट when answered, मतलब जैसे कि आप कॉल को उठाते हैं, मतलब कि जैसे कॉल उठाएंगे तो वह वाइब्रेशन होगी फ़ोन पे, तो आपको पता चल जाएगा कि आपने कॉल उठा ली है। कई बार क्या होता है कि बंदा कॉल उठा लेता है और आपको पता नहीं चलता है, आप ऐसे ही बातें करते रहते हैं। लेकिन जब आप वाइब्रेशन when answer जैसे ऑन करेंगे, जैसे किसी को कॉल मिलाएंगे, जैसे ही बंदा वो कॉल उठाएगा तो आपको वाइब्रेशन होगी फ़ोन पर, आपको पता चलेगा कि बंदे ने कॉल जो है वो उठा ली है। Vibration vibrate when call ends, जब आप फ़ोन काटेंगे तब भी वाइब्रेशन होगी, ये ऑप्शन भी यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं। Play tone when call contacts, ये तो आपका बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है, तो आप इसे ऑफ ऑन ऑफ कर सकते हैं अपने हिसाब से। Play tone when call ends, ये भी आपका जो बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है। नोटिफाइड ड्यूरिंग कॉल्स, ये भी आपका बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ऑन रहता है, तो आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो रिंग टोन्स यहाँ पे सेट कर सकते हैं आप, वाइब्रेशंस यहाँ पे सेट कर सकते हैं, वाइब्रेशन पैटर्न हो गया, ठीक है। फिर वाइब्रेशन वाइल रिंगिंग, तो ये भी आप ऑप्शन यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। जैसे, जैसे कि आपको रिंग करेगा तो आपको यहाँ वाइब्रेशन होना स्टार्ट हो जाएगी। Play play keyboard keypad tones, मतलब कि जैसे कि आपको कीपैड वगैरह प्रेस करते हैं तो वहाँ पे टोन जो होती है यहाँ से आप बंद भी कर सकते हैं, कीपैड की टोन जो यहाँ पे बंद भी कर सकते हैं और ऑन भी कर सकते हैं, है ना कमाल का ट्रिक। उसके बाद हम नेक्स्ट फीचर के बारे में, आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल्स, ये बहुत ही अमेजिंग फीचर है। रीड कॉलर नेम अलाउड, जैसे कि आपको कॉल आएगी तो आपका यहाँ पे नाम बताएगा किसकी कॉल आ रही है, ठीक है। तो इसको आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं और ये आपका वर्क करता है, ब्लूटूथ पे भी वर्क करता है, ठीक है। और ब्लूटूथ, अगर आपने ब्लूटूथ जोड़े हैं गाड़ी के साथ, मतलब किसी स्पीकर के साथ या फिर हेडफोन जोड़े हैं, तब ये आपका अलाउड करेगा, तो ऑलवेज भी कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है, इस सब फीचर को ऑन करके, है ना कमाल का। उसके बाद आप यहाँ पे आंसर ऑटोमेटिकली, मतलब कि आप इसको ऑन करेंगे तो आप मान लो कि आपने हेडफोन लगाए या फिर ब्लूटूथ से कनेक्टेड हैं, तो आपका ऑटोमेटिकली जो है दो सेकंड बाद जो है आपकी कॉल पिक हो जाएगी, मतलब आपको उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी ऑटोमेटिकली जो है कॉल उठ जाएगी, ठीक है। इससे क्या होगा, मतलब कि आप कई बार गाड़ी चलाते हैं तो आप बिजी रहते हैं तो ऑटोमेटिकली आपकी कॉल जो यहाँ पिक हो जाएगी और बात कर पाएंगे, ठीक है, है ना amazing feature. Press volume up to answer, ये ऑप्शन भी आप ऑन कर सकते हैं, मतलब कि जैसे आपको कॉल आती है तो आप वॉल्यूम अप की वॉल्यूम अप की जो प्रेस करेंगे तो उससे जो होगा आपकी कॉल जो है पिक हो जाएगी। Press power key to end, मतलब पावर की को अगर इसको ऑन कर देंगे तो अगर आप फ़ोन काटना चाहते हैं तो पावर की प्रेस करेंगे तो आपकी कॉल यहाँ पे जो है कट हो जाएगी। अब हम जो है नेक्स्ट फीचर के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। तो नेक्स्ट फीचर है क्विक डिसलाइन मैसेज, मतलब कि यहाँ पे जब आप फ़ोन काटते हैं तो आप चाहते हैं कि कौन सा मैसेज यहाँ पे रीड हो, यहाँ पे अपने हिसाब से भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। हिंदी में भी लिख सकते हैं कि मैं बिज़ी हूँ, कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पे, मैं बिज़ी हूँ, ठीक है, मैं बिज़ी हूँ या फिर मैं अभी फ़ोन नहीं उठा सकता, मैं बिज़ी हूँ, ठीक है। ये ऑप्शन ये आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। जैसे कि कॉल कट करते हैं तो आपको यहाँ पे मैसेज आता है ना, please text me, can you Call back later, I will call you back, ये आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेट कर सकते हैं, कोई मेमोज यहाँ पे सेट कर सकते हैं, ठीक है। है ना कमाल का फीचर। उसके बाद है call display while using apps, तो ये आप पॉपअप भी रख सकते हैं, मिनी पॉपअप भी रख सकते हैं। जैसे कि कॉल आएगी, आप कुछ यूज़ कर रहे हैं, व्हाट्सएप चला रहे हैं, तो आपको इस तरह का जो है ये ऊपर बन जाएगा कॉलिंग का, जैसे कि आपको कॉल आ रही है, ठीक है। है ना कमाल का, ये आप यूज़ कर सकते हैं। पॉपअप का बड़ा भी रख सकते हैं आप, फुल स्क्रीन भी रख सकते हैं पॉपअप। तो आप इससे क्या होगा, आप काम कर रहे हैं तो आपको डिस्टर्बेंस नहीं होगी, तो आप इसे मिनी पॉपअप पे यहाँ पे सेट कर देंगे। अब हम लास्ट एंड इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में यहाँ बात करेंगे, वो हमारी calling screen, iOS calling screen, मतलब कि iOS 14 जो आपका आईफोन फ़ोन होता है उस उसकी तरह जो आप अपनी कॉलर स्क्रीन यहाँ पे सेट कर सकते हैं और अपना फ़ोटो भी लगा सकते हैं। तो कैसे, उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड करनी होगी, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, एच डी कॉल स्क्रीन, ठीक है। तो इस तरह का ये एप्लीकेशन है। आपने क्या करना है, यहाँ से सिंपली आपने सेटिंग पे जाना है, ठीक है। सेटिंग पे जाने के बाद आप बैकग्राउंड पे जाएंगे यहाँ पे, फिर आपने गैलरी पे जाना है। यहाँ पे गैलरी पे जाने के बाद आप यहाँ पे कोई भी फ़ोटो अपनी चूज़ कर लीजिए, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं अपनी यहाँ पे फ़ोटो चूज़ कर लेता हूँ, मैंने ये वाली फ़ोटो यहाँ पे चूज़ कर ली, ठीक है, चूज़ कर ली। फिर मैं इसे डन कर दूंगा। जैसे मुझे कॉल आएगी तो मेरी फ़ोटो इस तरह आ जाएगी कॉलिंग पे। फ़ोन काटने का डिसलिन वाला ऑप्शन, एक्सेप्ट वाला ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, है ना कमाल का। तो जैसे आपको कॉल आएगी तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा आपकी स्क्रीन पे। तो आप अपने यहाँ पे फ़ोटो अपनी भी लगा सकते हैं, किसी और की भी लगा सकते हैं ना। तो ये है ना कमाल का फीचर। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, मैं आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।